Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग बात करेंगे आधुनिक भारतीय इतिहास से संबंधित कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। हमारे सामने जो यह पहला प्रश्न है कि the Asiatic Society of Bengal was founded by, Bengal की एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? यहाँ पे चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है सर विलियम जोन्स, दूसरा है विल्किंस, तीसरा है मैक्स मूलर और चौथा ऑप्शन है जेम्स प्रिंसेप। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है sir William Jones. Sir William Jones Bengal की एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना इन्होंने की थी। तो पहला ऑप्शन इस प्रश्न का सही होगा। ठीक, अब बात करते हैं दूसरे प्रश्न में। दूसरा प्रश्न यह है कि हु एमंग्स द फॉलोइंग, ध्यान दीजिए, who among the following Englishman first translated Bhagavad Gita into English. निम्नलिखित में से किस अंग्रेज ने सबसे पहले भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? पहला ऑप्शन है विलियम जोन्स, दूसरा है चार्ल्स विल्किंस, तीसरा है अलेक्जेंडर कनिंघम और चौथा ऑप्शन है जॉन मार्शल। इस प्रश्न का सही उत्तर है चार्ल्स विल्किंस। चार्ल्स विल्किंस वह पहले अंग्रेज होते हैं जिन्होंने भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। ओके, नेक्स्ट प्रश्न, Who among the following was the first to translate Kalidas famous work Shakuntala into English? यहाँ पे प्रश्न ये है कि निम्नलिखित में से किसने कालिदास का प्रसिद्ध कृति शकुंतला का अंग्रेजी में अनुवाद सबसे पहले किया था? ठीक है, तो इस प्रश्न के लिए ऑप्शंस हैं आपके सामने Charles Wilkins, Henry Colebrooke, Johann Wolfgang von Goethe और सर विलियम जोन्स। इस प्रश्न का सही उत्तर है sir William Jones, option number four. अब आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। चार्ल्स वुड्स डिस्पैच, ध्यान दीजिए, Charles Wood dispatch was related to which of the following. यहाँ पे चार ऑप्शन है। चार्ल्स वुड का डिस्पैच निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? पहला ऑप्शन है एजुकेशन, दूसरा है ट्रेड, तीसरा है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स और चौथा है मिलिट्री रिफॉर्म्स। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पहला एजुकेशन, बाकी के तीन गलत हैं। तो ध्यान रखिएगा, चार्ल्स वुड डिस्पैच जो है वो एजुकेशन से, शिक्षा से संबंधित था। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न ये है कि in the Hunter Commission report special emphasis was laid on the development of. तो हंटर कमीशन की रिपोर्ट में किसके विकास पर विशेष बल दिया गया था? पहला है गर्ल्स एजुकेशन, दूसरा हायर एजुकेशन, तीसरा है प्राइमरी एजुकेशन और चौथा ऑप्शन है टेक्निकल एजुकेशन। यहाँ पे जो सही उत्तर है ये है प्राइमरी एजुकेशन। ठीक, तो हंटर कमीशन की रिपोर्ट में जो एम्फेसिस की गई थी वो थी प्राइमरी एजुकेशन, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट, Sadler commission was related to, Sadler आयोग का संबंध किससे था? पहला ऑप्शन है जुडिशरी, दूसरा है रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन, तीसरा है एजुकेशन और चौथा ऑप्शन है पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन। तो इसका सही उत्तर है एजुकेशन, तो इसका ऑप्शन है तीन। Next, When did the British government appoint Sadler University Commission for Reforms in Education? British सरकार ने शिक्षा में सुधार के लिए सैडलर विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना या नियुक्ति कब की? तो 1919 ऑप्शन है, 1917 है, 1921 है, अठारह सौ छियानवे है। इस प्रश्न का सही उत्तर है 1917। 1917 में ब्रिटिश सरकार ने शिक्षा में सुधार के लिए सैडलर विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया, तो 1917 को आप याद रखिएगा। Next, the establishment of the first women's university in Mumbai was the result of the effort of. Mumbai में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके प्रयास का परिणाम थी? Dayaram Gindumal, D K Karve, M G Ranade और रमाबाई। इसका सही उत्तर है D K Karve, option number दो। ठीक, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही उत्तर है। Next, who among the following, who among the following introduce the Vernacular Press Act? निम्नलिखित में से किसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पेश किया था? ध्यान दीजिए, पूछा जा रहा है पेश किया था, ठीक है। तो इसमें जो है गवर्नर जनरल का नाम बताना है, ठीक। तो Lord Lytton, Lord Ripon, Lord Curzon और लॉर्ड हेस्टिंग्स। इसका सही उत्तर है लॉर्ड लिटन, ठीक है। लॉर्ड लिटन ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को पेश किया था, तो ऑप्शन नंबर एक। Under whose governorship was Vernacular Act repealed? ध्यान दीजिए, यहाँ पे पूछ बोला गया है कि रिपील्ड किसने किया, ठीक है। तो किसके गवर्नर जनरलशिप के तहत वर्नाकुलर एक्ट को निरस्त किया गया? तो पहला ऑप्शन है लॉर्ड रिपन, दूसरा है Lord Lytton, Lord Curzon, Lord Dufferin. इसका सही उत्तर है लॉर्ड रिपन, ठीक है। तो लॉर्ड रिपन के टाइम में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निरस्त किया गया था। अब आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। The first editor of the journal Indian Opinion was, ठीक है, इंडियन ओपिनियन पत्रिका के पहले संपादक थे M K Gandhi, Albert West, Mahadev Desai और मनसुख लाल नजर। इसका सही उत्तर है मनसुख लाल नजर, ऑप्शन नंबर फोर। अब आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। With which of the following newspapers magazine Mahatma Gandhi was not associated? ठीक है, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि महात्मा गांधी निम्नलिखित में से किस अखबार पत्रिका से संबंधित नहीं थे। पहला ऑप्शन इंडियन ओपिनियन, दूसरा यंग इंडिया, तीसरा है नवजीवन और चौथा ऑप्शन है युगांतर। इसका सही उत्तर है चौथा ऑप्शन युगांतर, ठीक है। तो युगांतर वह मैगजीन है जिससे महात्मा गांधी का संबंध नहीं था।
Which of the following pairs is correctly matched, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? ठीक है, करेक्टली मैच्ड आपको ऑप्शन बताना है। Mahatma Gandhi, Mook Nayak, Bal Gangadhar Tilak, Young India, Annie Besant, Commonweal, B R Ambedkar, Kesari. ठीक है, तो यहाँ पे जो सही मैच है वो है तीसरा ऑप्शन, एनी बेसेंट कॉमनवेल। ठीक, next, Brahmo Samaj was founded by, Brahmo Samaj की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ठीक है, यहाँ पे चार ऑप्शन है, दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, केशव चंद्र सेन और राम मोहन रॉय। इसका सही उत्तर है राम मोहन रॉय, या ये कहें राजा राम मोहन रॉय। तो ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? राजा राम मोहन रॉय, ऑप्शन नंबर चार। अब आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। The first society founded by Raja Ram Mohan Roy was, Raja Ram Mohan Roy द्वारा स्थापित प्रथम संस्था का नाम बताना है। पहला ऑप्शन है ब्रह्म समाज, दूसरा है आत्मीय सभा, तीसरा है ब्रह्म सभा और चौथा है तत्वबोधिनी सभा। इस प्रश्न का सही उत्तर है आत्मीय सभा, ऑप्शन नंबर दो। अब बात करते हैं next, who gave Ram Mohan Roy title of Raja? Ram Mohan Roy को राजा की उपाधि किसने दी? Lord William Bentinck, Akbar second, the followers of Brahmo Samaj और चौथा ऑप्शन है intellectuals who opposed sati practice, sati प्रथा का विरोध करने वाले बुद्धिजीवी। इस प्रश्न का सही उत्तर है अकबर द्वितीय। ठीक है, तो इस हिसाब से इस प्रश्न का उत्तर हो गया दो। अब आते हैं next, the founder of Bharatiya Brahmo Samaj, Bharatiya Brahmo Samaj के संस्थापक थे। चार ऑप्शन है देवेंद्रनाथ टैगोर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, केशव चंद्र सेन और राजा राम मोहन रॉय। इस प्रश्न का सही उत्तर है Keshav Chandra Sen, option number तीन। Next, who founded Adi Brahmo Samaj? ठीक है, प्रश्न यह है कि आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? देवेंद्रनाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन, राजा राम मोहन रॉय और रविन्द्रनाथ टैगोर। इसका सही उत्तर है पहला, देवेंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न हमारे सामने यह है कि when did Swami Vivekananda deliver his speech World Religion Conference in Chicago? Swami Vivekananda ने शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन में अपना भाषण कब दिया? 1863, 1893, 1881, 1894। इस प्रश्न का सही उत्तर है सेकंड, 1893। 1893 में स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन में अपना भाषण दिया था। Next, Satyarth Prakash. Satyarth Prakash was written by, ठीक है, सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया था? राजा राममोहन राय, महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद और स्वामी दयानंद सरस्वती। ये काफी प्रश्न पूछा जाता है, सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया था? तो इसका सही उत्तर है स्वामी दयानंद सरस्वती, ऑप्शन नंबर फोर।
Next, which among the following organisation supported Shuddhi movement? निम्नलिखित में से किस संगठन ने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया? आर्य समाज, ब्रह्म समाज, देव समाज और प्रार्थना समाज। इसका सही उत्तर है आर्य समाज, बाकी के तीन गलत हैं। तो इस तरीके से पहला ऑप्शन इसका सही है। तो आर्य समाज वह संगठन था जिसने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया था। अब आते हैं बाईसवें नंबर प्रश्न पे। Which one of the following was the author of Gulamgiri? निम्नलिखित में से कौन गुलामगिरी के लेखक थे? बी आर अंबेडकर, ज्योतिबा फूले, महात्मा गांधी और पेरियार। इस प्रश्न का सही उत्तर है ज्योतिबा फूले, ऑप्शन नंबर दो। ठीक है, तो गुलामगिरी के लेखक ज्योतिबा फूले थे। अब आते हैं तेईस number, which reformers of Maharashtra is also known as Lokhitwadi? Maharashtra के किस सुधारक को लोकहितवादी के नाम से भी जाना जाता है? एम जी रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले, पंडित रमाबाई और गोपाल हरि देशमुख। यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर चार सही। ठीक, गोपाल हरि देशमुख को महाराष्ट्र के लोकहितवादी के नाम से भी जाना जाता है। Next, in which year the Hindu widow remarriage act was passed? यहाँ पे बताना है कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया? अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ उनसठ और अठारह सौ बासठ। इसका सही उत्तर है अठारह सौ छप्पन, eighteen fifty six. Eighteen fifty six में the Hindu widow remarriage act को पास किया गया था। अब आते हैं इस वीडियो के लास्ट प्रश्न पे। प्रश्न ये है कि in which year the native marriage act was passed? तो मूल निवासी विवाह अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? ऑप्शन है अठारह सौ सत्तर, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ चौहत्तर और अठारह सौ छिहत्तर। इसका सही उत्तर है 1872, ऑप्शन नंबर सेकंड। अठारह सौ बहत्तर का वह साल होता है जब नेटिव मैरिज एक्ट को पास किया जाता है। तो ये आपके सामने 25 प्रश्न का एक वीडियो था। ये वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।
Welcome to our channel. आज हम लोग बात करेंगे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू या ये कहें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में। ये क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि what was the minimum marriageable age fixed under the Sharda Act for boys and girls. तो इस प्रश्न में आपसे ये पूछा जा रहा है कि लड़कों और लड़कियों के लिए शारदा एक्ट में जो मिनिमम शादी के लिए एज रखी गई थी वो क्या थी? तो यहाँ पे आप आपके सामने ऑप्शंस हैं 12 और 16 साल, 14 और 18 साल, 15 और 21 साल और 16 और 22 साल। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, 14 और 18 साल। ध्यान दीजिए यहाँ पे लड़कों और लड़कियों के, तो यहाँ पे गर्ल्स के लिए है कितना, गर्ल्स के लिए 14 इयर्स और बॉयज के लिए, लड़कों के लिए 18 साल। तो इसको थोड़ा सा ऐसे समझ लेना है, राइट, गर्ल्स एंड बॉयज के लिए। तो गर्ल्स के लिए कितना, 14 साल मिनिमम एज रखी गई थी और लड़कों के लिए 18 साल। तो उत्तर कौन सा सही होगा, ये होगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन ये है कि the success of the Theosophical Society in India was mainly due to. तो जो थियोसोफिकल सोसाइटी है उसका भारत में सफलता का कारण का मुख्य ध्येय या ये कहें मुख्य क्रेडिट किसको जाता है? तो एनी बेसेंट पहला ऑप्शन है, कर्नल एच एस अल्कॉट दूसरा ऑप्शन है, सर विलियम क्रुक तीसरा और एम एम मालविया चौथा ऑप्शन है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, एनी बेसेंट। तो भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी के सक्सेस होने के पीछे जिनका हाथ था वो है एनी बेसेंट का। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला कौन, तो आप बताइएगा Annie Besant. The first women who presided Indian National Congress was Annie Besant. और इन्होंने कब अध्यक्षता की थी ये आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि पहली इंडियन वीमेन जिन्होंने आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता की वो कौन थी, उनका नाम था सरोजनी नायडू। आपको ईयर बताना है कि किस ईयर के अधिवेशन का की अध्यक्षता सरोजनी नायडू के द्वारा किया गया था, ठीक। Next, which of the following is not correctly matched. यहाँ पे एक साइड में आपको संस्था दिया गया है, ऑर्गेनाइजेशन, और दूसरे साइड में व्यक्ति। तो एक ये जो संस्था है वो उस व्यक्ति से संबंधित है कि नहीं है, तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन संबंधित नहीं है, कौन करेक्टली मैच्ड नहीं है। तो Young Bengal Movement, Henry Vivian Derozio, Bahishkrit Hitakarini Sabha, Jyotiba Phule, थियोसोफिकल सोसाइटी कॉर्नल ऑलकॉट और United Indian Patriotic Association Syed Ahmad Khan. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आंसर नंबर टू, बहिष्कृत हितकारिणी सभा ज्योतिबा फुले से संबंधित नहीं है। तो पूछा गया है नॉट करेक्टली मैच्ड, इस हिसाब से आपका उत्तर सही होगा ऑप्शन नंबर दो। अगला question, servants of India society की स्थापना किसने की? तो servants of Indian society was founded by, ये आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ चार ऑप्शन है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी और लाला लाजपत राय। इस प्रश्न का सही उत्तर है option number two, Gopal Krishna Gokhale. Servants of Indian society की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा 1905 में की गई थी। कब? 1905। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है कि who amongst the following was the founder of the Indian Association. आपको निम्न में से ये बताना है कि इंडियन एसोसिएशन का संस्थापक कौन था। तो बिपिन चंद्रपाल पहला ऑप्शन, दादा भाई नौरोजी दूसरा ऑप्शन, गोपाल कृष्ण गोखले तीसरा ऑप्शन है और एस एन बनर्जी चौथा ऑप्शन है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर फोर, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो इंडियन एसोसिएशन की स्थापना एस एन बनर्जी के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न ये है कि arrange the following organisation on the basis of their correct order. पहला है बॉम्बे एसोसिएशन, दूसरा है मद्रास महाजन सभा, थर्ड है इंडियन एसोसिएशन एंड फोर्थ है इंडियन लीग। आपको पहले कौन सी संस्था आई है, फिर उसके बाद कौन सी, फिर उसके बाद कौन सी, इस क्रम में आपको अरेंज करना है। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है वन टू थ्री फोर, दूसरा है two three two three one four, तीसरा है three four two one and fourth one है वन फोर थ्री टू। इसका सही उत्तर है आंसर फोर। तो जो ऑप्शन नंबर चार है इसका सही उत्तर है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बॉम्बे एसोसिएशन सबसे पहले बना, उसके बाद इंडियन लीग, उसके बाद इंडियन एसोसिएशन और लास्ट में इस ऑप्शन में क्या है मद्रास महाजन। तो वन फोर थ्री टू। अगला क्वेश्चन, पूना सार्वजनिक सभा वाज फाउंडेड इन। आपसे पूछा जा रहा है कि पूना सार्वजनिक सभा कब स्थापित की गई, ठीक है। तो 1858 बाय महादेव गोविंद रानाडे पहला ऑप्शन है, 1870 by Mahadev Govind Ranade second option है, थर्ड ऑप्शन है 1870 बाय पंडित रामाबाई रानाडे और लास्ट है 1870 बाय सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो इस क्वेश्चन का आंसर है सेकंड, 1870, 1870, 1870 में महादेव गोविंद रानाडे के द्वारा पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की गई। अगला question, who was the first president of British Indian Association. आपको यहाँ पे बताना है कि ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के पहले अध्यक्ष कौन थे? पहला option Surendranath Banerjee, second Gopal Krishna Gokhale, third one Radhakant Dev, Anand Mohan Bose, चौथा ऑप्शन है। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर थर्ड राधाकांत देव। तो Radhakant Dev British Indian association के पहले अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन ये है कि how many representatives how many representatives took part in the first session of the Indian National Congress. जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था उस अधिवेशन में भाग लेने वाले प्रतिनिधियों की संख्या बतानी है। तो इसका सही उत्तर है आंसर नंबर थर्ड 72, बहत्तर लोग जो है पार्टिसिपेट किए थे first session of Indian National Congress में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है कि who was the first president of the Indian National Congress. तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले प्रेसिडेंट कौन थे? यहाँ पे चार ऑप्शन हैं, A O Hume, W C Banerjee, Dadabhai Naoroji और नाना दीज। इसका सही उत्तर है option number two W C Banerjee. तो व्योमचंद्र बनर्जी जो है वो पहले आईएनसी के अध्यक्ष थे और ए ओ ह्यूम कौन थे? ये थे फाउंडर। तो ये डिफरेंस याद रखिएगा। तो यहाँ पे इस प्रश्न के अनुसार दूसरा जो ऑप्शन है वो सही है, करेक्ट है, डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला question, who was the governor general Who was the Governor General when the Indian National Congress was founded in 1885? 1885 में जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना होती है तो गवर्नर जनरल कौन होता है? चार ऑप्शन है, Lord Linlithgow, Lord Wellesley, Lord Dufferin and Lord Salisbury. इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर थ्री। तो लॉर्ड डफरिन जो है वो गवर्नर जनरल होता है, ठीक, जब 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस को स्टेबलाइज किया जाता है। अगला प्रश्न, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट ये है कि the first women president of the Indian National Congress was Sarojini Naidu. The first Muslim president of the Indian National Congress was Badruddin Tyabji. तो पहला ऑप्शन क्या है कि आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी। क्या ये स्टेटमेंट सही है? दूसरा स्टेटमेंट देखिए, the first Muslim president of the Indian National Congress was Badruddin Tyabji. क्या ये स्टेटमेंट सही है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयबजी थे? तो देखो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है ये ऑप्शन है गलत, ठीक है। भारत, भारतीय नेशनल कांग्रेस, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली महिला प्रेसिडेंट एनी बेसेंट थी, जो कि 1917 में कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता उन्होंने की थी, ठीक है। तो आपसे अगर पहली महिला अध्यक्ष पूछा जाए तो उसका उत्तर होगा एनी बेसेंट। अगर आपसे पूछा जाए कि पहली भारतीय महिला जो इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता की थी तो वह है सरोजिनी नायडू। इन्होंने उन्नीस सौ, 1925 में कांग्रेस की अध्यक्षता की थी और कहाँ पे? कानपुर में। ठीक है, कहाँ पे किया था इन्होंने? कानपुर, उत्तर प्रदेश। और एनी बेसेंट ने कब किया था? उन्होंने किया था 1917 में। कहाँ पे? कलकत्ता में। ठीक है, तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। यस, केवल और केवल दूसरा सही है, ये ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला question, Who was the second Muslim president of the Indian National Congress? आपको बताना है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के दूसरे मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे। यहाँ पे ऑप्शन है अबुल कलाम आजाद, जाकिर हुसैन, रहमतुल्लाह मोहम्मद सानी और बदरुद्दीन तैयब जी। इसका सही उत्तर है आंसर नंबर 3, रहमतुल्लाह मोहम्मद सानी जो है वो second Muslim president of, first Muslim president of INC कौन थे? तो वो थे बदरुद्दीन तैयब जी। अगला question, the first European to be elected as president of Indian National Congress was. तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे? यहाँ पे ऑप्शन है A O Hume, George Yule, Alfred Webb, Annie Besant. इसका सही उत्तर है option number 2, George Yule. अगला question, Who among the following was never elected as a president of the Indian National Congress? आपको बताना है कि कौन जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट नहीं, तो ऑप्शन आपको दिख गया। ठीक, जी हाँ, बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का कभी भी अध्यक्षता नहीं की किसी भी सेशन का। ठीक है, तो इस चीज को याद रखिएगा। अगला प्रश्न ये है कि for which of the following session of the Congress elected its first women president? वह इंडियन नेशनल कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था जिसमें पहली बार महिला को अध्यक्ष बनाया गया? ठीक है, तो कलकत्ता सेशन 1970 पहला ऑप्शन है, गया सेशन 1922, इलाहाबाद सेशन 1921 और लखनऊ सेशन 1916। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर 1, कलकत्ता सेशन 1917। और किसको बनाया गया था? एनी बेसेंट को। In which of the following sessions of the Indian National Congress Bal Gangadhar Tilak expressed Swaraj is my birthright, I shall have it? आपको यहाँ पे ये बताना है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का वह कौन सा अधिवेशन था जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने यह बात कही थी कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा? पहला ऑप्शन है बनारस सेशन 1905, दूसरा है कलकत्ता सेशन 1906, तीसरा ऑप्शन है सूरत सेशन 1907 और चौथा ऑप्शन है लखनऊ सेशन 1916। इसका सही उत्तर है आंसर नंबर 4, लखनऊ सेशन 1916। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है कि the Congress is faltering to its fall and one of my great ambitions while in India is to assist it to be a peaceful demise. This declaration was made by, आपको यहाँ पे बताना है कि वह कौन था जिसने ये बोला था कि ये जो है Congress is a faltering of its fall, ये अपनी गलतियों से ही जो है एक दिन वो खत्म हो जाएगा और मेरी इच्छा है कि इसका, इसका मैं शांतिपूर्वक इसका खात्मा मैं देख सकूं। ठीक है, तो ये भावना किसकी थी? तो पहला ऑप्शन है जॉर्ज हैमिल्टन, दूसरा है लॉर्ड कर्जन, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड डफरिन और चौथा ऑप्शन है लॉर्ड मिंटो। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 2, लॉर्ड कर्जन। ये लॉर्ड कर्जन की महत्वाकांक्षा थी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को वो खत्म होते हुए देखना चाहते थे। ठीक, तो उनकी अंतिम इच्छा ये पूरी नहीं हो पाई। ओके, आगे हम बात करें, Who among the following suggested the winding up of the Indian National Congress after India attained independence? यह किसका सुझाव था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को भारत की स्वतंत्रता के बाद खत्म कर देना चाहिए? ठीक है, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस को खत्म कर देना चाहिए कब? भारत की स्वतंत्रता के बाद। यह सोच किसकी थी, यह सुझाव किसका था? तो ऑप्शन है सी राजगोपालचारी, आचार्य कृपलानी, महात्मा गांधी जी और जयप्रकाश नारायण। जी हाँ, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 3, महात्मा गांधी। अगला क्वेश्चन ये है कि the only session of the Indian National Congress, the only session of Indian National Congress presided over by Mahatma Gandhi was. वह एकमात्र सेशन या सत्र कौन सा, कौन सा था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का, जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी जी ने की थी? तो यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन है, इलाहाबाद सेशन 1921, गया सेशन 1922, बेलगांव सेशन 1924 और कराची सेशन 1930। इसका सही उत्तर है option number 3, Belgaum session 1924 की अध्यक्षता महात्मा गांधी जी के द्वारा की गई थी। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि महात्मा गांधी ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के किस सेशन में पार्टिसिपेट किया था, तो इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ठीक, क्वेश्चन एक बार फिर से सुने आप।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वह कौन सा सेशन था जिसमें महात्मा गांधी ने भाग लिया था? ठीक है, यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछा जा गया है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का वह कौन सा सेशन था जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी। अब मैंने पूछा है प्रश्न कि वह कौन सा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन था जिसमें महात्मा गांधी ने भाग लिया था। अब हम बात करेंगे आगे। Which one of the following movements was contributed to a split in the Indian National Congress resulting in the emergence of moderates and extremists? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वह कौन सा कौन सा अधिवेशन था जिसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट में टूट गई? ठीक, इसका सही उत्तर है ठीक स्वदेशी मूवमेंट। एक्चुअली टूटने के बाद जो मूवमेंट, मतलब वो कौन सा मूवमेंट था जो इसको कंट्रीब्यूट मतलब टूटने में आ, के लिए जिम्मेदार था। तो क्वेश्चन ये था कि which one of the following movements has contributed to a split in the Indian National Congress resulting in the emergence of moderate and extremist. तो आपको आंदोलन का नाम बताना था कि वह कौन सा मूवमेंट था जिसने इंडियन नेशनल कांग्रेस को स्प्लिट हुआ और उसके बाद मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट जो है वो निकल कर आए। तो ऑप्शन नंबर एक स्वदेशी मूवमेंट। और स्वदेशी मूवमेंट का टाइम पीरियड क्या है? 1905। Who accused Indian National Congress of practicing politics of prayer, petition and protest, 3P concept? ठीक है, तो ये आरोप किसने लगाया था कि कांग्रेस जो है वो प्रेयर, प्रार्थना, पिटीशन, याचना और प्रोटेस्ट, धरना, ये तीन प्रिंसिपल पे काम करती है। तो ये बात लाला हरदयाल ने कही थी कि बाल गंगाधर तिलक ने कही थी, सुभाष चंद्र बोस ने कहा था कि सरदार भगत सिंह जी ने कहा था। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर टू बाल गंगाधर तिलक। अगला question, who said Tilak is the father of Indian unrest? किसने तिलक को भारत के अशांति का जनक कहा? यहाँ पे ऑप्शन है V Chirol, Louis Fischer, Webb Miller, Lord Reading. सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक वी चिरोल। ठीक, अगला question, Abhinav Bharat, a secret society of revolutionaries was organised by. Abhinav Bharat जो एक गुप्त संस्था थी, किसने इसको ऑर्गेनाइज किया था? ऑप्शन है खुदीराम बोस पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन है वी डी सावरकर, तीसरा ऑप्शन है प्रफुल्ल चाकी और चौथा ऑप्शन है भगत सिंह। तो इसका सही उत्तर है option number two V D Savarkar.
अगला प्रश्न, Who established a branch of Anushilan Samiti, ध्यान दीजिए अनुशीलन समिति एट पटना इन 1913। 1913 में पटना में अनुशीलन समिति को किसने स्थापित किया था? ऑप्शन पहला है रेवाती नाग, दूसरा है यदुनाथ सरकार, तीसरा है सचिंद्रनाथ सन्याल और चौथा ऑप्शन है मजरूल हक। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, सचिंद्रनाथ सन्याल। तो ये आधुनिक भारत इतिहास से संबंधित कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न थे। ये प्रश्न आपको कैसे लगे, जैसे भी लगे हों कमेंट बॉक्स में आप अपने सुझाव जरूर दीजिए। तो ये सीरीज हम जो है वो कंटिन्यू रखेंगे और हम आपके लिए अच्छे-अच्छे प्रश्न लाते रहेंगे। आप हमारे साथ चैनल पे बने रहिए। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।